So hey guys welcome back to my channel. So guys यहाँ पे मैं अभी लगा रही हूँ सामान सोप का। सो, मैं सभी का स्वागत करती हूँ अपने चैनल पे। सो आई होप कि आप सब लोग अच्छे होंगे। सो गाइस यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं मेरी मम्मी जो है बीड़ी पीती हैं और ये शुरू से ही पीती हैं क्योंकि जो पहले लोग थे वो बीड़ी पीते थे और कहते हैं ना कि धूम्रपान करना सेहत के लिए हानिकारक होता है। सो गाइस ये लोग बिल्कुल ठीक रहते हैं और हम जैसे जो लोग हैं ना न्यू जनरेशन के जो बंदे होते हैं ना, वो इतने बीमार रहते हैं ना काफ़ी ज़्यादा। सो आज इस वीडियो में मैं आपको कुछ समझाने की बात भी करूँगी। वैसे तो मैं वीडियो में बस ऐसे बक बक करती रहती हूँ बट मैं आज आपको कुछ अच्छी चीज़ें समझाने की कोशिश करूँगी। सो जो हमारे मम्मी है ना, इन्होंने देखो सात सात बच्चों को भी जन्म, सात बच्चों को भी जन्म दिया है और फिर भी ये अभी तक ऐसी ही है इनकी मतलब इसे ठीक ठाक है और हम लोग जैसे हैं, न्यू जनरेशन जो है, ऑपरेशन से बच्चे हो रहे हैं और उनको मतलब कितनी तकलीफ़ होती है, उतनी बीमारियाँ होती है, वो तब भी ठीक नहीं होते हैं और दो ही बच्चे जन के उनकी हड्डियाँ जो है अभी से मतलब काम करना बंद कर दिया है। मैं खुद से बता रही हूँ क्योंकि अगर मेरे पास सिर्फ़ दो ही बच्चे हुए हैं और मतलब ऐसे नहीं है कि मतलब मेरी सेहत ठीक रहती है, बिल्कुल भी नहीं रहती। और सर्दी में हड्डियों में इतना दर्द होता है ना बहुत ज़्यादा और जिसमें कि हम खाते पीते भी अच्छा हैं तब भी इतना दर्द होता है। और पहले लोग जो थे बिल्कुल भी मतलब कुछ नहीं खाते पीते, इतना फल फ्रूट नहीं खाते थे और घी बस घी और दूध घर का होता था, रोटी होती थी सिंपल बस वही खाते थे। और आज के टाइम में क्या होता है कि सुबह को लस्सी नहीं पीनी है, शाम को दूध पीना है, सुबह ही दूध नहीं पीना है, कच्चा दूध नहीं पीना है, ये नहीं खाना है, पानी खड़े होकर नहीं पीना है, पानी वैसे नहीं पीना है और ये चीज़ें बताते हैं। बट फिर भी आ, मतलब ये रूल फॉलो करने के बाद भी सेहत ठीक नहीं रहती है। और पहले लोग क्या होते थे, बिल्कुल भी कोई रूल फॉलो नहीं करते थे। वो जब उनका मन किया तब वो दूध पी लेते थे और दोपहर में सुबह में वो छाछ को बना देते थे, सुबह में भी वो लस्सी पी लेते थे और शाम को भी दूध पीते थे। और सुबह ही जब ताज़ा ताज़ा भैंस के नीचे से निकाला जाता था और तब भी वो ताज़ा ताज़ा दूध ही पीते थे। और आज के टाइम में क्या होता है कि दोपहर को लस्सी पीते हैं, सुबह में दूध नहीं पीते हैं, शाम को दूध पीते हैं, ऐसा कुछ टाइम चल गया है। बट पहले लोग आप खुद ही आपकी आँखों के सामने रिज़ल्ट है, बीमार नहीं होते थे इतना ज़्यादा जितना आज की जनरेशन बीमार होती है। और बच्चे भी नॉर्मल डिलीवरी नहीं हो पाती है, बच्चे भी ऑपरेशन से हो रहे हैं। और पहले लेडीज़ क्या करती थी, इतना काम करती थी ना प्रेगनेंसी में, तब भी उनको कोई तकलीफ़ नहीं होती है। और आज के टाइम में बस रेस्ट किया कीजिए, ज़्यादा आराम कीजिए और मतलब कितना रेस्ट करने के बाद भी, इतना आराम करने के बाद भी आ, मतलब कि ऑपरेशन होता है। और पहले टाइम में इतना काम करने के बाद भी ऊपर वाला उनको कोई प्रॉब्लम नहीं देता था। तो मैं यही कहूँगी कि जितना प्रेग्नेंट लेडी होगी, जितना घूमे फिरेगी, काम करेगी, उतना ही उसकी सेहत ठीक रहेगी, उतना तकलीफ़ नहीं उसको होगी। क्योंकि आजकल के खान पान क्या हो गया ना, बहुत ज़्यादा चेंज हो गए। क्योंकि पहले बिल्कुल नेचुरल खाद होती थी जो खेतों में डालते थे, गोबर वाली वो होती थी। और अब क्या है कि नेचुरल खाद ना डाल के केमिकल वाले जो दवाइयाँ चल गई है वो डालते हैं, तब जाके हमारी फ़सल उगाई जाती हैं। तो उसी ही वजह से इतनी बीमारियाँ होती है, बहुत ज़्यादा वायरस होते हैं। अभी हाल में ही बुखार चल रहे हैं, गले में पता नहीं किस टाइप का इन्फेक्शन चल रहा है। और कहीं कहीं पे तो बहुत ज़्यादा आँखों का सूजन वाला सिस्टम है वो चल रहा है गाइस। बस ये तो पता नहीं कि कितनी बीमारियों का सामना आगे करना पड़ेगा और हाल ही में कितनी बीमारियाँ चल रही है। सो गाइस यहाँ पे मैं आज परचून की दुकान के लिए सब कुछ सामान लाई थी, कुछ पैसे आ, मैंने जोड़े थे थोड़ा सा करके, वो भी इसलिए जोड़े थे कि ताकि जो सीज़न होता है ना, जो गेहूँ होती है, अनाज होती है, उसका सीज़न आता है। सो सभी को थोड़ा सा पूरे साल के खाने के लिए अनाज इकट्ठा करना होता है। तो शॉप में मैं इसलिए सामान डाली हूँ कि ताकि छोटे छोटे बच्चे आते हैं अनाज लेके, तो खाने पीने के लिए पूरे साल का हो जाता है। तो मैं इकट्ठा कर लेती हूँ अपनी दुकान से ही, तो इसलिए मैं सामान लेके आई हूँ, वरना बिल्कुल खाली पड़ी थी। और यहाँ पे मेरी मम्मी हेल्प करवा रही है क्योंकि रस्सी मुझसे टंग नहीं रही है बिल्कुल भी। इससे हम दोनों बहन भाई लगे पड़े हैं कि ये टंग जाए पर नहीं, ये ऊपर लग रही है। तो मेरा भाई सामान लगवाने में मेरी हेल्प करवा रहा है। और यहाँ पे बच्चे देखो किस तरीके से कैमरे के सामने हाय बाय करके इधर उधर घूम रहे हैं। सो I hope के वीडियो आप लोगों के लिए इन्फॉर्मेटिव होगी। एंड अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन का बटन प्रेस कर देना, जिससे कि आपको हमारे आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहे। सो गाइस मेरा बेटा बस आजकल बहुत तकलीफ़ झेल रहा है, आप देख सकते हैं। इसको एक तो कपड़े नहीं अच्छे से कुछ पहना सकते, एक शर्ट फाड़ के उसका थोड़ा सा बनाया था उसको भी नहीं पहनता है ये, बस बच्चा बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम में है आजकल। सो कमीने ने मेरे बच्चे का हौसला तोड़ के बहुत तकलीफ़ इसको दे दी है। सो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं अभी हालत कैसी हो गई है। और गाइस हमारे यहाँ पे ना गर्मी काफ़ी होने लगी है। सो गर्मी भी बहुत ज़्यादा होने लगी है। आप लोगों के वहाँ पे कैसी गर्मी हो रही है? सो मेरी बातों से कौन कौन लोग सहमत है तो प्लीज़ अपना कमेंट करके अपनी राय हमें ज़रूर बताना। और अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन का बटन प्रेस कर देना, जिससे कि आपको हमारी वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहे। सो गाइस मैंने इस चैनल पे काफ़ी टाइम हो चुका है मेहनत करते करते, पर अभी तक मुझे इस पे कुछ अच्छा खासा कुछ अर्निंग नहीं हुई है और इस, इस चैनल ये चैनल मेरा ग्रो बिल्कुल नहीं कर रहा है। तो इसीलिए मैंने एक न्यू चैनल बनाया है। तो प्लीज़ आप उस चैनल पे जाके मेरा सपोर्ट कीजिए, मुझे मतलब अपना प्यार दीजिए। दूसरा चैनल मैंने बनाया है, काफ़ी टाइम से बना चुकी थी, पर बेटे के चोट लग गई थी तो उस पर काम नहीं कर पाई। तो प्लीज़ आप लोग उस चैनल को जाके चेक कर लेना। मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उस चैनल का डाल दूँगी, तो आप प्लीज़ वहाँ पे जाके सपोर्ट ज़रूर करना गाइस, ओके। तो यहाँ पे बेचारा हाथ टूटे हुए भी काम कर रहा है, क्योंकि बच्चे होते ना, कितना ही समझा लो शांत नहीं बैठते हैं, उनको उनका मन करता है या तो खेले कूदे। बच्चों को बहुत ही केयर के साथ पालना होता है गाइस। बच्चों के साथ बहुत माँ बापों को बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी निभानी होती है और बहुत ज़्यादा केयर बच्चों की करनी पड़ती है गाइस, तब जाके एक बच्चे को बच्चे का अच्छा पालन पोषण हो पाता है। हम इतनी रिच फैमिली से तो नहीं है, बट अभी मिडिल क्लास से ही हैं, सो नॉर्मल है। सो अभी मतलब कि उतना जितनी हमारे बच्चों की ख्वाहिश है वो सारी चीज़ें कि हम पूरा नहीं कर सकते हैं। बस इतना ही है कि घर का गुजारा अच्छे से चल जाता है, नॉर्मली खाना पीना जो है बस नेचुरली वो हो पाता है। और जो लोग मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते हैं उनको पता ही होगा कि कितनी मुसीबतों का सामना करके उन्होंने अपनी लाइफ को जीना होता है। सो सारी चीज़ें उनको फेस करनी होती है और बस यही होता है लाइफ का फंडा। लाइफ को जीना इतना आसान नहीं होता है जितना समझा जाता है, क्योंकि कुछ लोग ऐसे होते हैं कि बस खाते पीते टेंशन नहीं लेते, बट कुछ लोग ऐसे होते हैं कि छोटी छोटी बातों की उनको इतनी टेंशन होती है, उनका माइंड ख़राब होता है। बट उनमें से एक मैं भी हूँ। मैं बहुत कोशिश करती हूँ अपनी प्रॉब्लम्स को भुलाने की, बट मैं हर चीज़ को भुला नहीं पाती हूँ। बार बार वही चीज़ें मेरे सामने आ जाती हैं। सो जब से मेरी शादी हुई है तब से तो मेरी लाइफ में बिल्कुल तूफ़ान सा मच गया है। मैं एक पल भी खुश नहीं रहती हूँ। बस अपने बच्चे की वजह से मैं थोड़ा खुशी महसूस करती हूँ, बट कभी कभी ऊपर वाला इन बच्चों के साथ भी इतनी तकलीफ़ देता है ना, बहुत ज़्यादा, और बच्चों की वजह से फिर मैं परेशान हो जाती हूँ। सो गाइस, पता नहीं ऊपर वाला क्या चाहता है क्या नहीं चाहता है। हमेशा हर बार हर मुसीबत का सामना मुझे अकेले को ही करना पड़ता है। पता नहीं मेरे साथ ही ऐसा क्यों होता है गाइस। बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम मुझे होती है। जब कभी भी कुछ प्रॉब्लम आती है तो मेरा माइंड बहुत ज़्यादा ख़राब होता है। सो समझ नहीं आता है कि क्या करना चाहिए इस लाइफ में। एक तो मैं खुद से कहते हैं ना कि इंसान पढ़ लिख के कुछ करता है, बट फिर भी मेरी लाइफ वही है। मैंने डिग्री ली हुई है बीएससी की, बट कुछ फ़ायदा नहीं होता है उन चीज़ों का। कोई फ़ायदा नहीं होता है। फिर भी घर को ही काम करने पड़ते हैं औरतों को। समझ में नहीं आता क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। बस घर गृहस्थी में फंस के अपने बच्चों के साथ बस खुश हैं। जब डाल दिए ऊपर वाले ने घर गृहस्थी में तो बस यही इसी का सामना करेंगे। सो यहाँ पे एक चूही थी, वो बेचारी कुछ नमकीन यहाँ पे खिंडी हुई थी, बच्चों ने बिखेरी हुई थी, उसको खा रहे थे। सो बस आज की वीडियो यहीं पे एंड करते तो मैंने सोचा चलिए आप लोगों को दिखाया जाए। और कभी भी मैं चूहियों को दुकान में जो दवाई रख के मारती नहीं हूँ बिल्कुल भी। सो thanks for watching, मिलती नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय गाइस।